तो स्वागत है दोस्तों, मैं हूं आपके साथ Rk Technical. इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आप किस तरीके से अपने किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस के CPU को ओवरक्लॉक करके मैक्सिमम स्पीड आप निकाल सकते हैं। किसी भी प्रोसेसर, आप मीडियाटेक, स्नैपड्रैगन, जो भी प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, उसको मैक्सिमम स्पीड आप दिला सकते हैं विदाउट root. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको C P U Z application से अपना डिवाइस दिखा देता हूँ। मेरा मीडियाटेक का प्रोसेसर है दोस्तों, इसको मैं आपके सामने ओवरक्लॉक करके दिखाऊंगा। मैक्सिमम स्पीड तक दोस्तों आप बूस्ट कर सकते हैं अपने CPU को। तो सबसे पहले दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन पार्ट में लिंक दिया है, वहां पर से आप क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर लीजिए, जो कि जिप फाइल है दोस्तों, जो कि आपके CPU को ओवरक्लॉक करने में मदद करेगी। जी हाँ दोस्तों, इसी फाइल को आपको डाउनलोड कर लेना है। डायरेक्ट डाउनलोड लिंक मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। यहाँ पर से आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। Then दोस्तों यहाँ पर से आपको डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है, आपका सक्सेसफुल डाउनलोड इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर पे यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है दोस्तों टर्मैक्स। जी हाँ दोस्तों, आप जैसे ही यहाँ पर टर्मैक्स सर्च करेंगे आपको कुछ इस प्रकार से फर्स्ट नंबर पे ये ऐप देखने को मिलेगा। इस वाले एप्लीकेशन को दोस्तों आपको इंस्टॉल कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, इसी एप्लीकेशन को आपको जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक कर लेना है। Then आपका इंस्टॉलिंग सक्सेसफुली स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर से दोस्तों आपको थोड़ा वेट कर लेना है इसके इंस्टॉल होने तक। इसी में दोस्तों हम उस जिप फाइल को फ्लैश कराएंगे। पूरा वीडियो आप लास्ट तक देखिए दोस्तों, तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगा और आपके में वर्क करेगा। तो हम कर लेते हैं वेट। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों इंस्टॉल हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। Then दोस्तों यहाँ पर से आपको एक और एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है, उसका नाम है जेड आर्चीवर। जी हाँ दोस्तों, प्ले स्टोर से आपको इजीली मिल जाएगा जेड आर्चीवर। उस एप्लीकेशन को भी दोस्तों अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है। Then उसी एप्लीकेशन में दोस्तों आपने जो डाउनलोड की है जिप फाइल, उसको ओपन करना है। कैसे ओपन करना है, डाउनलोड पे जाना है दोस्तों। तो मैं चला जाता हूँ अपने डाउनलोड वाले फोल्डर पे। Then यहाँ पर मैं कर लेता हूँ डेट पे क्लिक। Then जो मैंने जिप फाइल डाउनलोड की थी दोस्तों, उसको यहाँ पर से मैं कर लेता हूँ एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक। मैं नीचे आ जाता हूँ दोस्तों, ये देखिए मैक्सिमम CPU, ये कुछ इस नाम का फोल्डर है। इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट here में कर लेता हूँ, आपको भी एक्सट्रैक्ट here कर लेना है इस एप्लीकेशन में। Then दोस्तों ये हमारा फोल्डर ऊपर में बना हुआ आ चुका है कुछ इस प्रकार से। Then दोस्तों अब क्या करना है, इस वाले फोल्डर को यहाँ पर दिख रहा है, इसको कर देना है आपको कॉपी। कॉपी कैसे करना है, यहाँ पर से क्लिक करना है। Then यहाँ पर कॉपी क्लिक करना है। कॉपी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको इंटरनल स्टोरेज पे लेके जाना है। कैसे, यहाँ पर आप चले जाएंगे डिवाइस स्टोरेज, then Android पे जाना है। एंड्रॉयड के बाद डाटा, डाटा में यहाँ पर आपको कर देना है इसको पेस्ट। डाटा में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर पेस्ट पे क्लिक करेंगे, सक्सेसफुल हमारा ये पेस्ट हो चुका है, यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों आपको उस फोल्डर को जो आपने यहाँ पर पेस्ट किया है उस फोल्डर को यहाँ पर कर लेना है री, रीनेम पे क्लिक। लॉन्ग प्रेस करके मैं कर लेता हूँ रीनेम पे क्लिक। यहाँ पर मैं कर लेता हूँ रीनेम पे क्लिक। रीनेम पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इस फोल्डर को आपको कॉपी कर लेना है। Then select all करना है। सेलेक्ट ऑल करने के बाद यहाँ पर कॉपी कर देना है इस फाइल लोकेशन को। जी हाँ दोस्तों, इस फोल्डर को आपको कॉपी कर लेना है। Then यहाँ पर से ओके करके इस एप्लीकेशन से आपका हो चुका है काम कंप्लीट जेड आर्चीवर से। अब दोस्तों आपको कर लेना है अपना टर्मैक्स ओपन। जी हाँ दोस्तों, टर्मैक्स ऐप को आपको ओपन करना है। Then यहाँ पर आपको कमांड डालनी है दोस्तों। कमांड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या डाला है, या फिर मैं दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बार में कमांड लिख के दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों आपने जो कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों इंटर पे दबाना है क्लिक। उसके बाद हमारे सक्सेसफुल यहाँ पर फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुकी है आपको CPU ओवरक्लॉक करने के लिए। तो आपको थोड़ा वेट कर लेना दोस्तों। ये देखिए कुछ इस प्रकार से हमारा CPU ओवरक्लॉक हो रहा है इस फाइल द्वारा। तो कुछ इस प्रकार से होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वाई मांगेगा, यहाँ पर यस की जगह वाई करके इंटर कर देना है। Then दोस्तों आपका सक्सेसफुली यहाँ पर से काम हो चुका है कंप्लीट। मैं दोस्तों आपको कमांड यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ पर से आप देख के उस कमांड को कॉपी कर सकते हैं। Then दोस्तों मैं अपना C P U Z आपको दिखाकर ओपन कर देता हूँ कुछ इस प्रकार से। दोस्तों अब देखिए कितनी स्टेबल आपको स्पीड मिल रही है और अब आप यूज़ करेंगे अपना डिवाइस गेमिंग करते वक्त आपको कोई लैग देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। मैक्सिमम आपकी स्पीड आपको आपके प्रोसेसर से यहाँ पर इस प्रोसेस से देखने को मिलेगी। तो कैसा लगा नीचे में कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना भी ना भूले, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो मैं लाता रहता हूँ। धन्यवाद, thanks for watching.